नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं, ये अपना क्या रहने वाला है, रुकेगा, ये हो जाता है BA 3rd year का हिंदी साहित्य का द्वितीय question paper. आज हम क्या देखने वाले हैं, इसके एमसीक्यू क्वेश्चन देखने वाले हैं। इसको दो पार्टों में क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, पार्ट वन और पार्ट टू में, ठीक है। तो बढ़ते हैं भाई क्वेश्चनों की ओर। फ्रेंड्स जिन लोगों को भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट BA 3rd year Hindi साहित्य के द्वितीय question paper की फर्स्ट की, सेकंड की तथा थर्ड की अगर आपको एमसीक्यू की PDF चाहिए, क्या चाहिए, PDF चाहिए, तो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है टेलीग्राम का लिंक, वहां पे आपको दो, दो से तीन बुकों की आपको PDF मिलेगी और कुछ हमारे द्वारा एमसीक्यू बनाए गए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट, वह आपको वहां पर मिल जाएंगे, ठीक है। मैं आपको सिर्फ एक बुक की यहाँ पर कर रहा हूँ, बाकी आपको PDF से PDF download कर कर पढ़ना पड़ेंगी, ठीक है। तो बढ़ते हैं भाई क्वेश्चनों के। PDF बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसमें आपको हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन वहीं से देखने को मिलने वाले हैं। तो भैया एमसीक्यू क्वेश्चनों के लिए आपको PDF download करना ही पड़ेगी। बढ़ते हैं आगे की ओर, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन भाई स्टार्ट होने वाले हैं, थोड़ा छोटा करते हैं, बिल्कुल। तो अब यहाँ से क्या स्टार्ट होगा, निबंध से रिलेटेड हो जाएंगे, ठीक है। पहला दे रखा है शिव शंभू के चिट्ठे से संबंधित क्वेश्चनों को हम देखने वाले हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, शिव शंभू के चिट्ठे निबंध के लेखक कौन है, ये आपको बताना है। शिव शंभू के चिट्ठे निबंध के लेखक कौन है? बालकृष्ण भट्ट, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, बाल मुकुंद गुप्त, महावीर आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है, ये आपको बताना है। तो शिव शंभू के चिट्ठे जो है वो किसकी है, बाल मुकुंद गुप्त की हो जाएगी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। निबंध के लेखक कौन है, बाल मुकुंद गुप्त हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ दे रखा है शिव शंभू किसका छहा नाम है, ये आपको बताना है। शिव शंभू किसका छहा नाम है, राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ये आपको बताना है। मुंशी प्रेमचंद का, महावीर प्रसाद द्विवेदी का, डॉक्टर रामविलास शर्मा का या फिर बाल मुकुंद गुप्त का। राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, तो शिव शंभू किसका छहा नाम है, तो वो हो जाता है बाल मुकुंद गुप्त का। राइट आंसर ऑप्शन नंबर the. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन का भी आंसर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या रहने वाला है, ठीक है, थोड़ा इसे बढ़ाते हैं, रुकिएगा, बिल्कुल और बढ़ाते हैं इसे, बिल्कुल सही। तो अब आपको बताना है जो आपका थर्ड क्वेश्चन हो जाता है, थर्ड क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। कह रहा है शिव शंभू के चिट्ठे किसको संबोधित करके लिखे गए हैं, ये आपको बताना है। जो शिव शंभू के चिट्ठे हैं वो किसको संबोधित करके लिखे गए हैं, लॉर्ड कर्जन को, लॉर्ड रिपिन को, महारानी विक्टोरिया को, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको बताना है कौन सा रहने वाला है, ठीक है। तो शिव शंभू के चिट्ठे जो हैं वो किसको संबोधित करके लिखे गए हैं, तो वो हो जाते हैं लॉर्ड कर्जन के लिए। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। आगे बढ़ते हैं, लॉर्ड कर्जन कौन था ये आपको बताना है। अंग्रेज गवर्नर, अंग्रेज वायसराय, अंग्रेज सेनाध्यक्ष, इनमें से कोई नहीं। तो वह कौन था ये आपको यहाँ पर बताना है।
लॉर्ड कर्जन तो कौन था? अंग्रेज वायसराय था। कब? अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई थी तो उस समय भी कौन था? वायसराय लॉर्ड कर्जन ही था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है लॉर्ड कर्जन भारत का वायसराय रहा, कब रहा था ये आपको बताना है। 1880 से अठारह सौ चौरासी, अठारह सौ सतासी, अठारह सौ पिचासी से लेकर अठारह सौ नब्बे, अठारह सौ निन्यानवे से लेकर उन्नीस सौ पाँच, इसमें से कोई नहीं। तो अभी आपको हमने क्या बताया था? बिल्कुल, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी तो उस समय जो वायसराय था वो कौन था? लॉर्ड कर्जन ही था। तो अठारह सौ सत्तावन किसके अंतर्गत आएगा ये आपको बताना है। अठारह सौ सत्तावन के समय लॉर्ड कर्जन वायसराय था उस समय, ठीक है। यहाँ पे क्या है, लॉर्ड कर्जन भारत का वायसराय रहा, कब रहा था ये आपको बताना है। कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा? अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पांच, राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है? सा रहने वाला। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भी हुई थी उस समय भी कौन था? लॉर्ड कर्जन ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विक्टोरिया मेमोरियल का निर्माण किस वायसराय ने अपनी उपलब्धि मानी है? विक्टोरिया मेमोरियल का निर्माण किस वायसराय ने अपनी उपलब्धि मानी है ये आपको बताना है। कौन सा राइट होगा? Lord Ripon, Lord Curzon, Lord Hastings या इनमें से कोई नहीं। सॉरी यहाँ पर मिटा नहीं है, ठीक है। तो राइट क्या हो जाएगा? लॉर्ड कर्जन के समय में विक्टोरिया मेमोरियल कॉलेज जो था वो बना था। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। आगे बढ़ते हैं, बुलबुल किसका प्रतीक है ये आपको बताना है। भारत का, भारत की जनता का, भारत की स्वतंत्रता का, इनमें से कोई नहीं। तो जो बुलबुल है वो किसका प्रतीक है ये आपको बताना है। तो जिन लोगों का आंसर आ चुका है भारत की स्वतंत्रता का, राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा बिल्कुल राइट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है बाल मुकुंद गुप्त किस पत्र के संपादक संपादन से जुड़े थे? बाल मुकुंद गुप्त जो थे वो किस पत्र के संपादन से जुड़े थे ये आपको बताना है। सरस्वती, ब्राह्मण, हिंदी प्रदीप या फिर भारत मित्र। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? बाल मुकुंद गुप्त जो हैं वो किस संप्रदाय किस पत्र के संपादन हैं? तो ये आपको हो जाता है भारत मित्र के। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बाल मुकुंद गुप्त किस काल के लेखक हैं? भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, शुक्ल युग या फिर शुक्लोत्तर युग। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? जो बाल मुकुंद गुप्त हैं वो हो जाते हैं भारतेंदु युग के। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने हो जाता है, बाल मुकुंद गुप्त ने अपने निबंधों में किसके हितों का अध्ययन रखा है ये आपको बताना है। भारतीय राजाओं का, भारतीय जनता का, अंग्रेजों का या फिर अंग्रेज वायसराय का। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। बाल मुकुंद गुप्त गुप्त ने जो अपने निबंध लिखे हैं उसमें किसके हितों का अध्ययन किया है? भारत की जनता का। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बाबू बाल मुकुंद गुप्त का जीवन काल था, कब जन्म हुआ था, कब डेथ हुई थी आपको बताना है। 1916 से 1905, 1965 से 1907, सॉरी 1865 से 1907, 1880 से 1930, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है?
बाल मुकुंद गुप्त का जो जीवन काल था वह क्या था? उन सॉरी अठारह सौ पैंसठ से लेकर 1907। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर बारह रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बाल मुकुंद गुप्त की रचना का क्या नाम है? बाल मुकुंद गुप्त की जो रचना है उसका क्या नाम है ये आपको बताना है। लॉर्ड कर्जन को लिखे खत, लॉर्ड कर्जन का शासनकाल, शिव शंभू के चिट्ठे, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? बाल मुकुंद गुप्त की जो रचना है वो कौन सी है? शिव शंभू के चिट्ठे हो जाएगी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शिव शंभू के चिट्ठे में बाल मुकुंद गुप्त ने किस वायसराय पर व्यंग किया था, ये आपको बताना है। राइट आंसर कौन सा होगा? Lord Dufferin, Lord Curzon, Lord Clive, Lord Ripon. Shiv Shambhu के चिट्ठे में बाल मुकुंद गुप्त ने किस वायसराय पर व्यंग्य किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड कर्जन के। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। अब यहां से स्टार्ट होता है कवियों का उर्मिला विषयक उदासीनता। ठीक है, ये हमारा टॉपिक है। अब क्वेश्चन नंबर वन दे रखा है, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर देना है। कह रहा है कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता निबंध के लेखक हैं कौन है, ये आपको बताना है। कवियों की उर्मिला विषयक विषयक उदासीनता निबंध के लेखक कौन है? बाल मुकुंद गुप्त, डॉक्टर श्याम सुंदर दास, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता के जो निबंध के लेखक हैं वो हो जाते हैं आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात। आगे बढ़ते हैं, उर्मिला कौन थी? लक्ष्मण की पत्नी, कृष्ण कथा की एक पात्र, भगवत पुराण की एक पात्र, या फिर राम की बहन। तो उर्मिला कौन थी ये आपको बताना है। जो उर्मिला थी वो कौन थी? लक्ष्मण जी की पत्नी थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के निबंध संग्रह का नाम आपको बताना है क्या है। चिंतामणि, कुटज, निषाद बांसुरी या फिर रसज्ञ रंजन। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के निबंध संग्रह का नाम है Rasagya Ranjan. Right answer option number दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता निबंध के प्रतीक होकर हिंदी के किस कवि ने अपने काव्य ग्रंथ में उर्मिला को महत्व दिया है, किसने दिया है ये आपको बताना है। हरियोध ने, मैथिली गुप्त ने, सियाराम शरण गुप्त ने या फिर राम नरेश त्रिपाठी ने। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता निबंध के प्रतीक होकर हिंदी के किस कवि ने अपने काव्य ग्रंथ में उर्मिला का महत्व दिया है, तो वह किसने दिया है? मैथिली शरण गुप्त ने। राइट आंसर कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर फाइव, मैथिली शरण गुप्त की एक आ, की किस रचना में उर्मिला को केंद्र बनाकर काव्य संजन सर्जन किया गया है? तो वह किसमें किया गया है ये आपको बताना है। सांकेत में, पंचवटी में, यशोधरा में या फिर भारत भारती में। मैथिली शरण गुप्त की किस रचना में उर्मिला को केंद्र बनाकर काव्य सर्जन किया गया है? तो राइट आंसर अपना हो जाएगा कौन सा? सांकेत में। तो जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर आप बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांकेत के किस सर्ग में उर्मिला के विरह का वर्णन किया है ये आपको बताना है। सांकेत के किस सर्ग में उर्मिला के विरह का वर्णन किया गया है? प्रथम सर्ग में, पंचम सर्ग में, नवम सर्ग में या फिर ग्यारहवें सर्ग में। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो उर्मिला का जो वर्णन किया गया है साकेत में वो किया गया है नवम सर्ग में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सेवन दे रखा है, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी किस पत्रिका के संपादन से जुड़े थे? आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जो थे वो किस पत्रिका के संपादन से जुड़े थे? हंस, नांगरी प्रचारिणी पत्रिका, सरस्वती या फिर माधुरी। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी की कौन सी पत्रिका है? सरस्वती पत्रिका हो जाती है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सात। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, द्विवेदी युग का नामांकन किसके नाम पर किया गया है? द्विवेदी युग का नामांकन जो है वो किसके नाम पर किया गया है? आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, शांति शांति प्रिय द्विवेदी या फिर राम अवध द्विवेदी। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको यहाँ पर बताना है। द्विवेदी युग का नामांकन किसके नाम पर किया गया है? तो वो हो जाते हैं Acharya Mahavir Prasad Dwivedi ji. Right answer option number आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने काव्य भाषा के पद पर प्रतिष्ठित किया, किसे किया था ये आपको बताना है। ब्रज भाषा को, अवधी को, खड़ी बोली हिंदी को या फिर उर्दू को। राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर कह रहे हैं आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने काव्य भाषा के पद पर प्रतिष्ठित किया था, किसे किया था? खड़ी बोली हिंदी को किया था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इनमें से कौन सा कवि उर्मिला की उपेक्षा का दोषी नहीं है? इनमें से कौन सा कवि उर्मिला की उपेक्षा का दोषी नहीं है आपको बताना है। तुलसीदास, वाल्मीकि, ईश्वरदास, मैथिली शरण गुप्त। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। उर्मिला की उपेक्षा का दोषी नहीं है तो वह कौन हो जाते हैं? मैथिली शरण गुप्त हो जाते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने किस संस्कृत कवि को उर्मिला का दोषी ठहराया है? आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने किस संस्कृत कवि को उर्मिला का दोषी ठहराया है? तो वह कौन हो जाते हैं? वाल्मीकि, भवभूति, कालिदास, श्रीहर्ष। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है।
तो आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने किस संस्कृत कवि को उर्मिला का दोषी ठहराया है? तो वह हो जाते हैं वाल्मीकि जी। राइट आंसर कौन रहेगा? ऑप्शन नंबर आ अपना रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी को किस युग का प्रवर्तक माना जाता है? भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावादी युग या फिर छायावादोत्तर युग। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी को किस युग का प्रवर्तक माना जाता है? तो वह हो जाता है द्विवेदी युग को। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बारह रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, खड़ी बोली को काव्य भाषा के पद पर प्रतिष्ठित करने का श्रेय किसे दिया जाता है? ये आपको बताना है। जयशंकर प्रसाद को, हरियोध को, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी को या फिर आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी को। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। खड़ी बोली को काव्य भाषा के पद पर प्रतिष्ठित करने का श्रेय किसे दिया जाता है? जिन लोगों का आंसर आ चुका है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सा आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी बिल्कुल राइट आंसर अपना हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या रहने वाला है? क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किसे भाषा संशोधक निबंधकार माना जाता है? भाषा संशोधक निबंधकार माना जाता है, किसे माना जाता है ये आपको बताना है। कुबेरनाथ राय को, शरद जोशी को, विवेकी राय को, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी को। राइट आंसर हमारा क्या होगा? फटाफट आंसर दीजिएगा। निम्नलिखित में से किसे भाषा संशोधित निबंधकार माना जाता है? तो वह माना जाता है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी को। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा। स्टार्ट करते हैं लज्जा और ग्लानि के बारे में, ठीक है, टॉपिक है हमारा ये। तो फर्स्ट ही क्वेश्चन स्टार्ट हो जाता है इससे, कह रहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने के निबंध संग्रह का नाम आपको बताना है कौन सा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह का नाम बताना है कौन सा हो जाएगा? चिंतामणि, विचार विचार वितर्क, कुटज या फिर आस्था और सौंदर्य। राइट आंसर हमारा कौन सा होगा? फटाफट इसका आंसर दीजिएगा। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो निबंध संग्रह है वो हो जाता है Chintamani. Right answer option number आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की कृति नहीं है, कौन सी कृति नहीं है ये आपको बताना है। भारतीय संस्कृति, हिंदी साहित्य का इतिहास, चिंतामणि या फिर रस मीमांसा। राइट आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा? ठीक है, तो आचार्य राम रामचंद्र शुक्ल की कृति कौन सी नहीं है ये आपसे पूछ रखा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारतीय संस्कृति, यह इनकी कृति नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है लज्जा और ग्लानि चिंतामणि भाग टू भाग वन में किस क्रम पर संकलित निबंध है ये आपको बताना है। चौथा निबंध, पांचवा निबंध, छठवां निबंध या फिर ग्यारहवां निबंध। राइट आंसर हमारा क्या होगा ये आपको बताना है। लज्जा और ग्लानि चिंतामणि फर्स्ट में किस क्रम पर संकलित निबंध है, तो वह हो जाता है पांचवें निबंध पर। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। आगे बढ़ते हैं, ग्लानि किन व्यक्तियों में उत्पन्न होती है? जो ग्लानि होती है वह किन व्यक्तियों में उत्पन्न होती है?
सात्विक प्रवृत्ति वाले लोगों में, तामसी प्रवृत्ति वाले लोगों में, राजसी प्रवृत्ति वाले लोगों में, या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। तो ग्लानि किन व्यक्तियों में उत्पन्न होती है? ये होती है सात्विक प्रवृत्ति वाले लोगों में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन को बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने निबंध लज्जा और गिलानी में बुराई से बचाने वाले किन तीन मानभावों का उल्लेख किया है, ये आपको बताना है। ईर्ष्या, द्वेष, स्पर्श, प्रेम, घृणा, क्रोध, ग्लानि, लज्जा, भय, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या रहने वाला है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने निबंध लज्जा और गिलानी में बुराई से बचाने वाले किन तीन मनोभावों का उल्लेख किया है? तो वो हो जाता है ग्लानि, लज्जा और भय। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इस पुस्तक में मेरी अंतर्यात्रा में पढ़ने वाले कुछ प्रदेश हैं, यात्रा के लिए निकलती रही है, यात्रा के लिए निकलती रही है, बुद्धि पर हृदय को भी साथ लेकर, यह कथन किसका है ये आपको बताना है। इस पुस्तक में मेरी अंतरात्मा में पढ़ने वाले कुछ प्रदेश यात्रा के लिए निकलती रही है, बुद्धि पर हृदय को भी साथ लेकर, यह कथन किसका है ये आपको बताना है। डॉक्टर नगेंद्र का, डॉक्टर रामविलास शर्मा का, आचार्य महा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का, या फिर आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो ये जो आपका कथन है वह किसका हो जाएगा? ये हो जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर the. Next question की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है, लाइट ऑफ एशिया का अनुवाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस नाम से किया? बुद्धि चरित, बुद्धि महिमा, या फिर महात्मा बुद्ध, महात्मा गांधी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। लाइट ऑफ एशिया का अनुवाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस नाम से किया था ये आपको बताना है। तो जिन लोगों का भी आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर आ, बुद्धि चरित, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है इनमें से कौन सी कहानी आचार्य रामचंद्र शुक्ल की है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की कौन सी कहानी है ये आपको बताना है। दुलाई वाली, इंदुमती, गहरा वर्ष का समय, ग्यारह वर्ष का समय, एक कटोरी भर मिट्टी। राइट आंसर हमारा क्या होगा ये आपको बताना है। तो कहानी जो हो जाती है आचार्य रामचंद्र शुक्ल की वो हो जाती है ग्यारह वर्ष का समय। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन कह रहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस रूप में प्रसिद्ध हैं? समीक्षक, हिंदी साहित्य के इतिहासकार, निबंधकार, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो हैं वो कौन है ये आपको बताना है।
तो ये समीक्षक भी हो जाते हैं, हिंदी साहित्य के इतिहासकार भी हो जाते हैं और निबंधकार हो जाते हैं। तो उनका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा, उपयुक्त सभी रूपों में इन्हें प्रसिद्धि है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर कह रहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस काल के समीक्षक हैं? भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावादी युग या फिर छायावादोत्तर युग। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस काल के समीक्षक हैं? तो वह राइट आंसर हो जाएगा कौन? छायावादी युग के। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल चिंतामणि को पहले किस नाम से प्रकाशित करना चाहते थे? आचार्य रामचंद्र शुक्ल की जो लिखी गई है चिंतामणि, इसको पहले किस नाम से प्रकाशित करना चाहते थे ये आपको बताना है। विचार विथा, विचार और वितर्क, विचार प्रवाह, विचारमणि। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो रामचंद्र शुक्ल जो थे वो चिंतामणि को पहले किस नाम से प्रकाशित करना चाहते थे? तो वो हो जाता है विचार बीथी। कौन? Vichar Bithi. Right answer option number आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चिंतामणि किसकी रचना है? तो अभी हमने क्या देखा है, चिंतामणि किसकी रचना है? रामचंद्र शुक्ल की रचना है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। बढ़ते हैं आगे क्वेश्चनों की ओर। क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल के मतानुसार हिंदी का एडिशन है, क्या है ये आपको बताना है। राधा कृष्ण दास एडिशन है, ये कथन किसका है ना, सॉरी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के मतानुसार हिंदी का एडिशन है, कौन है ये आपको बताना है। राधा कृष्ण दास, पंडित बालकृष्ण भट्ट, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हमारा क्या होगा ये आपको बताना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के मतानुसार हिंदी का एडिशन कौन है? तो वो हो जाता है पंडित बालकृष्ण भट्ट हो जाते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। अब यहां से स्टार्ट होता है अपना कौन? कुटज। ठीक है, तो फर्स्ट ही क्वेश्चन स्टार्ट होता है, कह रहा है कुटज निबंध के लेखक हैं कौन है ये आपको बताना है। कुटज निबंध के लेखक कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर रामविलास शर्मा, नंददुलारे वाजपेयी। तो कुटज निबंध के जो लेखक हो जाते हैं वो कौन है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हो जाते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सा निबंध आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का है? कुटज, लज्जा और गिलानी, छायावाद या फिर शिव शंभू के चिट्ठे। तो अभी हमने क्या देखा है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जो निबंध है वो कौन है? कुटज हो जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इनमें से कौन सा निबंध संग्रह आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का नहीं है ये आपको बताना है। ठीक है, ध्यान से देखना क्या रखा है, नहीं है। अशोक के फूल, आत्मनेपद, विचार प्रवाह या फिर कल्पलता। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है।
तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। अशोक के फूल ये भी हो जाता है, ठीक है। और बात करते हैं ये हमारा आत्मनेपद भी हो जाता है, विचार प्रभावी जी हो जाएगा, मगर जो कल्पलता है वो इनका नहीं है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर द अपना रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कुटज किस प्रकार का निबंध है? कुटज किस प्रकार का निबंध है? ललित निबंध, प्रकृति परक निबंध, विचारात्मक निबंध या फिर समस्या परक निबंध। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। कुटज किस प्रकार का निबंध है? तो कुटज कैसा है? ललित निबंध हो जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सा निबंधकार ललित निबंधकार नहीं है? कौन सा निबंधकार ललित निबंधकार नहीं है ये आपको बताना है। विद्या निवास मिश्र, डॉक्टर रामविलास शर्मा, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर कुबेर नाथ राय। कौन सा निबंधकार ललित निबंधकार नहीं है? वो हो जाता है कौन? Doctor Ramvilas Sharma ji. Right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है इनमें से कौन सी रचना आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है? तो कौन सी आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना नहीं है ये आपको बताना है। विचार प्रवाह, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य बीसवीं सदी या फिर विचार और वितर्क। राइट आंसर हमारा क्या होगा ये आपको बताना है। इनमें से कौन सी रचना आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है? तो वो कौन सी नहीं है? हिंदी साहित्य की बीसवीं सदी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जीवन काल क्या है ये आपको बताना है। 1907 से उन्नीस सौ उनहत्तर, 1908 से 1975, 1910 से 1980 या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी का जीवन काल है वो कौन सा है? 1907 से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर हो जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर अपना हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कौन सा उपन्यास आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का नहीं है? तो कौन सा उपन्यास जो है वो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का नहीं है ये आपको बताना है। पुनर्नवा, त्यागपत्र, चारु चंद्रलेख, बाणभट्ट की आत्मकथा। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा ये आपको बताना है। बात करते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी की कौन सा उपन्यास नहीं है? तो पहला जो हो जाता है पुनर्नवा, ये भी हो जाएगा। चारु चंद्रलेखा भी है और बाणभट्ट की आत्मकथा भी इनका ही उपन्यासकार है, मगर जो त्याग पत्र है वो उनका नहीं है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। आगे बढ़ते हैं next question, doctor doctor Namvar Singh ने दूसरी परंपरा की खोज, डॉक्टर राम नामवर सिंह ने दूसरी परंपरा की खोज नामक कृति किसकी रचनाओं की समीक्षा करते हुए लिखी है ये आपको बताना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की, डॉक्टर नागेंद्र की, आचार्य नंददुलारे वाजपेयी की, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको यहाँ पर बताना है।
डॉक्टर नामवर सिंह ने दूसरी परंपरा की खोज नामक कृति किसकी रचनाओं की समीक्षा करते हुए लिखी है? तो वो हो जाता है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की कृतियों की समीक्षा करके लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, कह रहे कुटज को यह नाम इसलिए दिया गया क्योंकि यह घड़े में उत्पन्न होता है, कुटियों में उत्पन्न होता है, पर्वत की चोटी पर उत्पन्न होता है, उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। कुटज को यह नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि वह पर्वतों की चोटियों पर उत्पन्न होता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन ललित निबंधकार है? तो ललित निबंधकार कौन है ये आपको बताना है। भारतेंदु हरिश्चंद्र, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, रघुवीर सहाय या फिर बाल मुकुंद गुप्त। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। निम्नलिखित में से कौन ललित निबंधकार है? तो वो हो जाते हैं Acharya Hazari Prasad Dwivedi. Right answer option number बा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म वर्ष में हुआ था। आपको बताना है कौन सा राइट होगा, 1907, 1919, 1920, 1940। अभी हमने देखा था 1907, ठीक है, 1907 से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर तक। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से छायावाद से स्टार्ट होता है। तो पहला क्वेश्चन इस प्रकार से, छायावाद निबंध के रचनाकार हैं कौन है ये आपको बताना है। डॉक्टर रामविलास शर्मा, शांति स्वरूप द्विवेदी, नंददुलारे वाजपेयी, बनारसी दास चतुर्वेदी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। छायावाद निबंध के रचनाकार कौन है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, छायावाद निबंध के रचनाकार कौन है, नंद दुलारे वाजपेयी हो जाते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नंद दुलारे वाजपेयी का जीवन काल है कितना है ये आपको बताना है। 1906 से उन्नीस सौ सड़सठ, 1908 से उन्नीस सौ तिहत्तर, 1920 से 1990, इसमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। नंद दुलारे वाजपेयी का जो जीवन काल है वो 1906 से लेकर उन्नीस सौ सड़सठ है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से आता है, नंद दुलारे वाजपेयी को माना जाता है, क्या माना जाता है आपको बताना है। सौष्ठववादी समीक्षक, प्रगतिवादी समीक्षक, अस्तित्ववादी समीक्षक, सांस्कृतिक समीक्षक। तो राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। इन्हें जाना जाता, इन्हें माना जाता है क्या, सौष्ठववादी समीक्षक। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, नंद दुलारे वाजपेयी की कृति नहीं है, कौन सी नहीं आपको बताना है। आस्था और सौंदर्य मुंशी प्रेमचंद, नया साहित्य नए प्रश्न या फिर कबीर प्रसाद। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है।
नंद दुलारे वाजपेयी की कृति नहीं है। आस्था और सौंदर्य जो है यह इनकी कृति नहीं है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। बाकी आपके मुंशी प्रेमचंद, नया साहित्य नए प्रश्न और कवि प्रसाद सब सारी की सारी नंद दुलारे वाजपेयी की कृतियां हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नंद दुलारे वाजपेयी साहित्य का प्रयोजन मानते हैं यश प्राप्ति के लिए, रसानुभूति के लिए, आत्माभूति के लिए या फिर अर्थ प्राप्ति के लिए। नंद दुलारे वाजपेयी साहित्य का प्रयोजन मानते हैं, किसके लिए मानते हैं ये आपको बताना है। तो ये किसके लिए मानते हैं भाई? आत्मानुभूति के लिए मानते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हिंदी साहित्य बीसवीं सदी, हिंदी साहित्य बीसवीं सदी के रचनाकार कौन है ये आपको बताना है। Doctor Nagendra, doctor Ramvilas Sharma, Acharya Ramchandra Shukla, Nand Dulare Vajpayee. Right answer क्या होगा आपको बताना है। हिंदी साहित्य बीसवीं सदी के रचनाकार कौन है? तो जिन लोगों का आंसर आ चुका है भाई नंद दुलारे वाजपेयी, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नंद दुलारे वाजपेयी किस विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग अध्यक्ष रहे हैं? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, दिल्ली विश्वविद्यालय, विक्रम विश्वविद्यालय, सागर विश्वविद्यालय। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। ये कहाँ के रहे हैं भाई? सागर विश्वविद्यालय के रहे हैं विभागाध्यक्ष। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। छायावादी काव्य के कट्टर समर्थक आलोचक थे, कौन थे ये आपको बताना है। छायावादी काव्य के कट्टर समर्थक आलोचक कौन थे मैं आपको बताना है। डॉक्टर रामविलास शर्मा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, राम बनारसी दास चतुर्वेदी, नंद दुलारे वाजपेयी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको यहाँ पर बताना है। तो छायावादी काव्य के कट्टर समर्थक आलोचक कौन है ये आपको बताना है। Nand Dulare Vajpayee. Right answer option number दा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं। कवि निराला किसकी कृति है? कवि निराला जो है वह किसकी कृति है ये आपको बताना है। Doctor Ramvilas Sharma, doctor Nagendra, Nand Dulare Vajpayee, doctor Namvar Singh. Right answer क्या होगा ये आपको बताना है। कवि निराला किसकी कृति है? तो वह हो जाती है नंद दुलारे वाजपेयी की। राइट आंसर क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर सा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। छायावादी काव्य और भक्तिकालीन काव्य में किस दृष्टि से समानता है ये आपको बताना है। दोनों की शैली एक है, दोनों की विषय वस्तु समान है, दोनों का समर्थन समान है, दर्शन समान है, दोनों में आध्यात्मिकता मिलती है। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। छायावादी काव्य और भक्तिकालीन काव्य में किस दृष्टि से समानता मिलती है? तो वह मिलती है आपके, सही है ना?
दोनों में आध्यात्मिकता मिलती है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा रह जाएगा। आगे बढ़ते हैं, छायावादी काव्य की समय सीमा है, ये आपको बताना है कौन सी है। 1900 से 1920, 1920 से 1936, 1936 से 1940, सन 1950 के उपरांत। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। छायावादी काव्य की समय सीमा क्या है? तो 1920 से लेकर 1936 राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इनमें से कौन छायावादी कवि नहीं है? इनमें से कौन छायावादी कवि नहीं है ये आपको बताना है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, रामधारी सिंह दिनकर, सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। इनमें से कौन छायावादी कवि नहीं है ये आपको बताना है। पंत जी हो जाते हैं, निराला जी हो जाते हैं, प्रसाद जी हो जाते हैं, मगर रामधारी सिंह दिनकर जो हैं वो अपने छायावादी कवि नहीं हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। कह रहा है यहाँ पर आचार्य नंददुलारे वाजपेयी किस समीक्षा प्रवृत्ति के आलोचक थे? आचार्य नंददुलारे वाजपेयी किस समीक्षा प्रवृत्ति के आलोचक थे ये आपको बताना है। ऐतिहासिक समीक्षा, व्यावहारिक समीक्षा, सैद्धांतिक समीक्षा या फिर मार्क्सवादी समीक्षा। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। आचार्य नंददुलारे वाजपेयी किस समीक्षा प्रवृत्ति के आलोचक हैं? तो वह होता हो जाते हैं व्यावहारिक समीक्षा के। ठीक है, किसके? व्यावहारिक समीक्षा के। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बारह रहने वाला है। अब यहां से स्टार्ट होता है तम तुम चंदन हम पानी। ठीक है, बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, विद्या निवास मिश्र का जीवन काल है कौन सा है ये आपको बताना है। 1914 से उन्नीस सौ पचानवे, 1920 से 2000, 1926 से 2005, 1930 से 2010। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है? विद्या निवास मिश्र का जो जीवन काल है वो हो जाता है 1926 से लेकर 2005 तक। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, विद्या निवास मिश्र का छदम नाम क्या था? विद्या निवास मिश्र का छदम नाम क्या था ये आपको बताना है। भ्रमरनंद, एक भारतीय आत्मा, व्योम के शास्त्री या भास्कर। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। विद्या निवास मिश्र का छदम नाम क्या है ये आपको यहां पर बताना है। तो राइट आंसर क्या होगा? भ्रमरानंद। क्या? भ्रमरानंद। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। ठीक है, विद्या निवास मिश्र का छदम नाम क्या है? भ्रमरानंद। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सा निबंध संग्रह विद्या निवास मिश्र का है? कौन सा निबंध संग्रह विद्या निवास मिश्र का है आपको बताना है। तुम चंदन हम पानी, मैंने सील पहुंचाई, मैंने सिल पहुंचाई, मेरे राम का कुटुब भी कुटुब भीग रहा है। सॉरी यार, मैं भी क्या कह रहा हूं, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है।
कौन सा निबंध विद्यासागर मिश्र का है? तो मैं आ, तुम चंदन हम पानी ये भी हो जाता है, मैंने सिल पहुंचाई ये भी हो जाता है, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है ये भी इन्हीं का है, इसका विद्यासागर मिश्र का। तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? उपयुक्त सभी यहाँ पर रहने वाला है। आगे, विद्यानिवास मिश्र माने जाते हैं व्यक्ति व्यंजक निबंधकार, इतिहासकार, ललित निबंधकार या फिर प्राध्यापक। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। विद्यानिवास मिश्र माने जाते हैं कौन? ललित निबंधकार माने जाते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विद्यानिवास मिश्र के निबंध संकलन मेरे राम का मुकुट भीग रहा है की विषय वस्तु क्या है आपको बताना है। राम कथा संग्रह, कृष्ण कथा, भारतीय देवी देवता या फिर यूनानी देवता। राइट आंसर क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। मेरे राम का मुकुट भीग रहा है तो क्या है? राम कथा प्रसंग है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। विद्यानिवास मिश्र ने एक वाक्य संग्रह भी तैयार किया था, इसका नाम है, ये आपको बताना है क्या नाम है। पंचसर, पानी का पुकार, पानी की पुकार, हल्दी दूब या फिर कौन तू फुलबा बिन नहारी। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर होगा ये आपको बताना है। तो विद्यानिवास मिश्र ने एक काव्य संग्रह को भी तैयार किया था, इसका नाम क्या था? पानी की पुकार। राइट आंसर क्या हो जाएगा? पानी की पुकार। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तुम चंदन हम पानी शीर्षक कहाँ से लिया गया है? कबीर के पद से, रैदास के भजन से, सूर सुंदरदास के पद से, मीरा के भजन से। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तुम चंदन हम पानी शीर्षक कहाँ से लिया गया है भाई? रैदास के भजन से लिया गया है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आगे बढ़ते हैं। चंदन घिसने चंदन घिसने से पत्थर को क्या कहा जाता है? चंदन घिसने से घिसने के पत्थर को, चंदन घिसने के पत्थर को, आंसर बढ़ो, चंदन घिसने के पत्थर को क्या कहा जाता है? तिपाई, बटिया, होरसा, सिल। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। चंदन घिसने के पत्थर को क्या कहा जाता है? होरसा कहा जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं। बड़े पितृव्य का तात्पर्य है, बड़े पितृव्य का तात्पर्य क्या है ये आपको बताना है। ताऊ, चाचा, मामा या फिर फूफा। बड़े पितृक का जो तात्पर्य है वो किससे है? ताऊ से हो जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं। नार का अर्थ पुराणों में है। नार का जो अर्थ है वो पुराणों में क्या है? जल, नल, नाल, विष्णु या फिर ब्रह्मा। कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है? नार का जो अर्थ पुराणों में है वो क्या है? जल है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विद्या निवास मिश्र किस युग के निबंधकार हैं? भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, शुक्ल युग, शुक्लोत्तर युग। राइट आंसर क्या होगा ये आपको यहाँ पर बताना है। विद्या निवास मिश्र के किस युग के निबंधकार हैं? तो शुक्लोत्तर युग के हो जाते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन आ, कौन तू फुलवा बिन नहारी किसका निबंध संग्रह है? कौन तू फुलवा बिन निहारी किसका निबंध संग्रह है? विवेकी राय का, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का, विद्यानिवास मिश्र का, कुबेर नाथ राय का। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो जिन लोगों का भाई आंसर आ चुका है विद्यानिवास मिश्र का, तो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है ललित निबंध आम्र मंजरी के लेखक कौन हैं? ललित निबंध जो है आम्र मंजरी, उसके लेखक कौन है ये आपको बताना है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, शिव प्रसाद सिंह, कुबेरनाथ राय, विद्यानिवास मिश्र। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। आम्र मंजरी जो है वह किसकी हो जाएगी? विद्यानिवास मिश्र की हो जाएगी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर द। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट होता है सौंदर्य की उपयोगिता से संबंधित क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है डॉक्टर रामविलास शर्मा का जीवन काल है क्या है ये आपको बताना है। अठारह सौ अठासी से दो हज़ार, उन्नीस सौ बारह से दो हज़ार, उन्नीस सौ बीस से दो हज़ार कुछ दे रखा है, कट गया है, कोई बात नहीं, इसमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। डॉक्टर रामविलास शर्मा का जीवन काल है तो कितना है? 1912 से 2000 तक। ठीक है, कितने? 1912 से 2000 तक, वेरी इंपॉर्टेंट याद रखना। आगे बढ़ते हैं, डॉक्टर रामविलास शर्मा साहित्य की किस विचारधारा से जुड़े रहे हैं? छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, किससे जुड़े हुए हैं ये आपको बताना है। डॉक्टर रामविलास शर्मा साहित्य की किस विचारधारा से जुड़े हुए हैं? तो इसका आंसर कौन सा बिल्कुल राइट होगा ये आपको बताना है। तो क्या हो जाएगा? प्रगतिवाद से जुड़े हुए हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बारह रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। यहाँ पे कह रहा है सौंदर्य की उपयोगिता निबंध के लेखक हैं। सौंदर्य की उपयोगिता निबंध के लेखक कौन है ये आपको बताना है। नंददुलारे वाजपेयी, अज्ञेय, बाल मुकुंद गुप्त, डॉक्टर रामविलास शर्मा। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट होगा? सौंदर्य की उपयोगिता निबंध के लेखक कौन है? डॉक्टर रामविलास शर्मा हो जाते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सी रचना डॉक्टर रामविलास शर्मा की है? भाषा और समाज, महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण, निराला की साहित्य साधना, उपयुक्त सभी। तो रामविलास शर्मा की कौन सी रचना है ये आपको बताना है।
भाषा और समाज ये भी निराला की है। महावीर महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण ये भी अपने रामविलास शर्मा जी की है। निराला की साहित्य साधना भी नहीं की हो जाती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है डॉक्टर रामविलास शर्मा ने किस कवि की जीवनी लिखी है? डॉक्टर रामविलास शर्मा ने किस कवि की जीवनी लिखी है ये आपको बताना है। Very important question. Suryakant Tripathi Nirala, Jaishankar Prasad, Sumitranandan Pant या फिर अज्ञेय जी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? निराला जी की जीवनी किसने लिखी है? रामविलास शर्मा जी ने लिखी है। आगे बढ़ते हैं, इनमें से डॉक्टर रामविलास शर्मा को आलोचनात्मक रचना कौन सी है? इनमें से रामविलास शर्मा की आलोचनात्मक जो रचना है वो कौन सी है? प्रगति और परंपरा, आस्था और सौंदर्य, प्रगतिशील इतिहास, इतिहास की समस्याएं, उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। इनमें से डॉक्टर रामविलास शर्मा की आलोचनात्मक रचना कौन सी है? तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट होगा ये आपको बताना है। प्रगति और परंपरा ये भी हो जाती है, आस्था और सौंदर्य ये भी हो जाती है, प्रगतिशील साहित्य की समस्याएं ये भी हो जाती है। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? उपयुक्त सभी रहने वाला है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन का भी आंसर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? डॉक्टर रामविलास शर्मा थे एक व्यापारी, एक अध्यापक, कुलपति या फिर राजनीतिज्ञ। कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट होगा ये आपको बताना है। जो रामविलास शर्मा थे वो कौन थे? एक अध्यापक थे। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निराला की साहित्य साधना नामक कृति के कितने भाग हैं ये आपको बताना है। निराला की साहित्य साधना नामक कृति के कितने भाग हैं? दो, तीन, चार, पांच, कितने हो जाते हैं ये आपको बताना है। तो जिन लोगों का भी आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर बा तीन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। डॉक्टर रामविलास शर्मा ने आचार्य रामचंद्र शुक्ल पर कौन सी पुस्तक लिखी है ये आपको बताना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल और हिंदी नवजागरण, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और हिंदी आलोचना, शुक्ल जी की समीक्षा पद्धति, उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो भाई कौन सी लिखी है ये आपको बताना है यहाँ पर। तो इसका राइट आंसर होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल और हिंदी आलोचना। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बारह रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण के लेखक हैं कौन है ये आपको बताना है। रामधारी सिंह दिनकर, डॉक्टर रामविलास शर्मा, बाबू बुला, बाबू गुलाब राय या फिर डॉक्टर नागेंद्र। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण के लेखक कौन हैं? तो ये हो जाते हैं doctor Ramvilas Sharma ji. Right answer option number बारह रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, भाषा और समाज कृति के रचयिता हैं। भाषा और समाज कृति के रचयिता कौन है? माता प्रसाद गुप्त, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर रामविलास शर्मा या फिर हो जाता है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो राइट आंसर क्या होगा ये आपको यहाँ पर बताना है।
जिन लोगों का आंसर आ चुका है, भाषा और समाज कृति के रचयिता कौन है? डॉक्टर रामविलास शर्मा। इससे पहले भी हमने देख रखा था। आगे बढ़ते हैं फिर, तो फ्रेंड्स यहीं तक देखते हैं, ठीक है, आगे नहीं देखते हैं, बहुत बढ़ जाएंगे। गद्य विधाएं हम क्या करेंगे, अगले पार्ट से स्टार्ट करेंगे गद्य विधाओं के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स जितने भी क्वेश्चन हो गए हैं वो पार्ट वन समझ लीजिएगा, ठीक है, क्या पार्ट वन समझ लीजिएगा, और पार्ट टू जो आपको मिलने वाला है वो जल्द ही आपको प्रोवाइड हो जाएगा। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। और जिन लोगों को भाई PDF चाहिए, ठीक है, PDF चाहिए एमसीक्यू की या फिर नोट्स चाहिए, तो आप टेलीग्राम पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं। आपको बहुत सारे एमसीक्यू क्वेश्चन इसी से इसी टॉपिक से रिलेटेड आपको मिल जाएंगे, ठीक है, इसी मतलब पार्ट थर्ड के सेकंड से रिलेटेड मिल जाएगा। पूरा की पूरा नोट्स वहां पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। टेलीग्राम पे जाना मत भूलिएगा, क्योंकि वहीं से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट। कुछ हमारे द्वारा एमसीक्यू बनाए हुए हैं और कुछ बुकों के द्वारा लिए गए हैं, दो से तीन बुकों के अंतर्गत, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, PDF को PDF को डाउनलोड करना और पढ़ना है। तो फ्रेंड्स लाइक करना, शेयर करना। जय हिंद, जय भारत।